पर्फेक्ट इलेक्ट्रोनिक्स से संपुर्ण अटोमेटिक अटो लेक्चर बेल आणि अटो राश्ट्रगित प्लेयर सिस्टेम शाडा कॉलेज साथी अट्यन दू पयुक्त उत पादः पर्फेक्ट इलेक्ट्रोनिक्स M.I.D.C.Y. पर्फेक्ट इलेक्ट्रोनिक्स चैनल में आप सभी का स्वागत है। इसमें से आज मैं आपको और्डिन युनो बेस एक नया प्रोजेक्ट आपके लिए लेक कराई हूँ। उसका नाम है औप्स्टेकल सेंसर रोबोट। इसमें मैं आपको इसका कंस्ट्रक्शन और वर्किंग बताऊंगी। इसका प्रोग्रेमिंग कोड एक्स्प्लेंग करूंगी और इसका एक्च्वल डेमू भी दिखाऊंगी। मैं हूँ अंकिता परफिक्ट इलेक्ट्रोनिक्स M.I.D.C.Y. ये वीडियो साइन्स कॉलेज और इंजिनेर कॉलेज के स्टुडन्स और टीचर्स के लिए काफी यूद्जपूल है। तो चलिए फिर देखते हैं आप्स्टेकल सेंसर रोबोट का कंस्रक्शन। तो ये है प्रोजेक्ट सेटप आप्स्टेकल सेंसर रोबोट पहले हम इसका कंस्ट्रक्शन देखते हैं। विस्सी पिन है उसको ओर्डिनयों के का 5 होल्ट का सप्लाई दिया है और उसकी जो थर्ड पिन है उरेंज पिन वह पावर पिन है उसको ओर्डिनयों के पिन नंबर 10 पे कनेट किया है नेक्स है अल्ट्रासोनिक सेंसर, अल्ट्रासोनिक सेंसर के टोटल 4 टर्मिनल्स है, उसका जो 1st टर्मिनल है VCC टर्मिनल उसको उसको ओर्डिनो नो का 5 होल्ड का सप्लाई दिया है, उसकी जो 2nd pin है Trigger pin उसको ओर्डिनो के pin नमबर 9 पे कनेट किया है, उसकी जो 3rd pin है Eco pin उसको और डिने उनों के pin नमबर 8 पे connect किया है और उसकी चोथी pin है ground pin उसको और डिने उनों के ground पे connect किया है यह LM983 का motor driver है और डिने उनों का supply motor driver को जाता है DC motor के लिए 9 hold connect किया है दूसरे DC motor के लिए 9 hold connect किया है में total 6 cell है एक cell 1.5 hold का है इसे total 6 cell हमने यहाँ पर connect की है जिसकी total 9 hold होती है यह USB type B का port है उसको laptop के साथ connect किया है laptop का power supply और डिने उनों को जाता है और यह obstacle sensor robot का programming code है यह हो इसका construction तो अब हम इसका programming code दिखते हैं पहले ordino units icon पे click करती हूँ मैंने यह program अल्रेडी type करके रखा था तो इसकी first line है hash include servo.h यहाँ पर मैंने servo is library का use किया है इसलिए statement लिखा है next है hash define trick pin 9 trick pin ultrasonic sensor की trick pin है उसको ordino unit के pin number 9 पे connect किया है इसलिए statement यहाँ पर लिखा है next line है hash define eco pin 8 मतलब ultrasonic sensor की जो eco pin है उसको ordino unit के pin number 8 पे connect किया है इसलिए statement लिखा है next line है hash define mla4 इसका मतलब left motor के first pin को pin number 4 पे connect किया है next line है hash define mlb5 इसका मतलब left motor के second pin को pin number 5 पे connect किया है next line है hash define mla6 इसका मतलब right motor के first pin को pin number 6 पे connect किया है और next line है hash define mrb7 इसका मतलब right motor के second pin को pin number 7 पे connect किया है next line है यहापर word setup word setup में हम जब भी कोई program type करते हैं तो उसे ordino unit एक ही बार execute करता है तो यह four lines मतलब motor pin को as a output यूज किया है next line है word loop word loop में हम जब भी कोई program type करते हैं तो उसे ordino unit बार बार execute करता रहता है यहापर distance दिया गया है if distance greater than 15 इसका मतलब है यह obstacle absence के लिए condition दी गई है और next यहापर यह four line digital right mrb high, mral low, mlb high और mla low इसका मतलब obstacle absence होगा तो यह forward move करेगा next है else if distance less than 10 and distance greater than 0 then इसका मतलब है यह obstacle presence के लिए condition दी गई है और यह four lines मतलब obstacle यहापर stop हो जाएगा next हम यहापर देखते हैं यह four lines digital right mrb low, high, low, high इसका मतलब obstacle present होगा तो इस statement से backward move करेगा next है four lines है इसमें यह stop हो जाएगा और last की four lines इसमें यह left move हो जाएगा तो यह हुआ इसका programming code अब मैं यह program run करके दिखाती हूँ तो अब यह program ordinoino में ordinoino के IC में fit हो चुका है तो मैं यह ordinoino की cable निकाल देती हूँ और हम यहाँ पर बाहर का power supply मतलब हमने जो 9 hold की batteries यहाँ पर connect की है उसका power supply ordinoino को देंगे हम जैसे यह power supply देंगे वेसे ultrasonic sensor के सामने जो बे obstacle आएगा वो यह edit करेगा मतलब power supply on करने के बाद यह robot forward direction में चलेगा और forward direction में चलने के बाद ultrasonic sensor के सामने अगर कोई obstacle आया तो यह stop हो जाएगा फिर यह rotate होकर left drag देखकर अपना direction चेंज करेगा और यह वेसे ही चलता जाएगा तो चलिए फिर अब इसका demo देखते हैं अब मैं यह power supply connect कर देते हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह robot forward direction में जा रहा है जैसे उसे obstacle दिख रहा है वेसे वो अपना direction चेंज करते जा रहा है जैसे उसके सामने कोई भी obstacle नहीं था तो वो forward direction में जाता हो दिख रहा है मैं यह फिर से run करके दिखाती हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ultrasonic sensor के सामने जैसे यह obstacle आता है तो यह backward direction में जाता है और नया direction ढूंड लेता है तो यह हुआ obstacle sensor robot का demo आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा इसमें कोई doubt या फिर suggestion हो तो comment box में ज़रूर लिखे पर्फेक्ट इलेक्ट्रोनिक्स से संपुर्ण अटोमेटिक अटो लेक्चर बेल आणि अटो राष्टर गित प्लेयर सिस्टेम शाडा कोले साथी अत्यां दू पयुक्त उत्पाद पर्फेक्ट इलेक्ट्रोनिक्स M.I.D.C.Y. फ्री रेमो साथी संपरका अट्ठेण नो दोन्षे बाविस एकेचाइस दोन्षे पन्चा वन्ना